फिजिक्स की ऑनलाइन क्लासेस में आपका वेलकम है। तो myself Manish Saraswat from physics department. तो today discuss gravitation in this class. तो व्हाट इज़ gravitation? Gravitation है क्या? अर्थ और यूनिवर्स के, अर्थ और यूनिवर्स पर कोई भी दो बॉडीज़ है उनके बीच में लगने वाला अट्रैक्शन फोर्स है और और उसी अट्रैक्शन फोर्स के कारण दो बॉडीज अपने फिक्स पाथ के ऊपर मोशन करती है। तो वो फिक्स पाथ कैसा भी हो सकता है, कर्वलीनियर पाथ हो सकता है, स्ट्रेट लाइन हो सकता है और इलिप्टिकल पाथ हो सकता है। और उसी के कारण क्या बॉडी अपने फिक्स पाथ के ऊपर मोशन कर रही है, तो दोनों बॉडीज़ के बीच में लगने वाला जो Gravitation फोर्स होता है उसके बारे में न्यूटन ने बताया था। तो Gravitation है क्या? Gravitation के डेफिनेशन के अकॉर्डिंग अब देखें तो Gravitation क्या है, all bodies always attract each other, मतलब कोई भी दो बॉडीज़ है वो आपस में क्या है, एक अट्रैक्शन फोर्स के कारण क्या है एक दूसरे से रिलेट मोशन करती है। क्या it means relative motion. Relative motion हो रही है तो कोई ना कोई अट्रैक्शन फोर्स है उसी के कारण लगती है। क्लास के अंदर यही चीज़ डिस्कस करेंगे कि Gravitation है क्या, Gravitation फोर्स की वैल्यू क्या होगी, और Gravitation फोर्स के बारे में न्यूटन ने बताया था और उन्होंने क्या इसका एक स्पेशल फॉर्मूला दिया था और उस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हम दो बॉडीज़ के बीच में लगने वाले अट्रैक्शन फोर्स की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। तो स्टार्टिंग अपन देखते हैं कि लॉ ऑफ डेफिनेशन क्या है। Law of universal gravitation says that every particle attract every other particles in the universe with a force that is proportional to the product of their masses। मतलब जो फोर्स लगेगा, जो फोर्स F फोर्स लगेगा वो क्या होगा, इन बॉडीज के M1 और M2 के क्या होगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा and inversely proportional to the square of the distance. और ये बॉडी r डिस्टेंस के ऊपर अगर रखी गई है, अगर यही बॉडी r डिस्टेंस के ऊपर रखी गई है तो उसके क्या होगा, इनवर्सली स्क्वायर होगा। तो इनको फर्स्ट और सेकंड को अगर हम कंबाइंड फॉर्म में देखें तो F की वैल्यू फिक्स आएगी m1 m2 upon r square, distance between their centres. तो ये डिस्टेंस कहाँ से मेजर करनी है, सेंटर से। तो नेक्स्ट हम देखते हैं Gravitation फोर्स। तो Newton's law of universal gravitation, तो इसके बारे में मैंने आपको बता दिया कि न्यूटन ने इसके बारे में एक फॉर्मूला डिराइव किया था। उसी, इसी फॉर्मूले से दो बॉडीज़ के बीच में लगने वाले अट्रैक्शन फोर्स की वैल्यू फाइंड करते हैं। तो F1 जितना फोर्स ये बॉडीज के ऊपर लगाएगी उतना ही फोर्स क्या लगाएगी, ये बॉडी लगाएगी, बट दोनों फर्क कितना है, इसकी डायरेक्शन इस, इसकी डायरेक्शन ये है F1 से लेकर 2, और इसकी डायरेक्शन क्या हो जाएगी, एफ से ले एफ टू वन। मतलब दोनों बॉडीज के बीच में लगने वाला जो अट्रैक्शन फोर्स है वो क्या है, एफ वन और एफ टू की वैल्यू क्या है, सेम है, बट दोनों की डायरेक्शन क्या है, अलग अलग आती है। तो क्या है, मैग्नीट्यूड फॉर्म में लिखेंगे इसको जी एम वन गुणा M two upon R square. तो अब इस जो ये फोर्स लग रहा है, इस फोर्स के मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट जिससे हमें पता चलता है कि ये फोर्स किस, किस, किन फिजिकल क्वांटिटीज के ऊपर डिपेंड करता है, अर्थात दोनों बॉडीज के बीच में डिस्टेंस को हम कम कर दें या ज़्यादा कर दें, या मास है उनका डबल मास कर दें या मास को शॉर्ट कर दें, तो ये फोर्स कितना लगेगा। तो नेक्स्ट देखते हैं, it is the weakest non it is the it is the weakest non contact force, it is the weakest non contact force in the nature. Nature के अंदर ये फोर्स ऐसा है कि बो-, दोनों बॉडीज एक दूसरे के फिजिकली कॉन्टैक्ट में नहीं आती, फिर भी क्या दोनों बॉडीज के बीच के अंदर फोर्स एग्जिस्ट करता है। It's obey the inverse square law. Inverse square का मतलब क्या हुआ, एफ आपके पास ये लग रहा है, आपके पास जो आप, आपने ये लिखा F proportional one upon R square. तो ये क्या है कि जितना हम डिस्टेंस को क्या है कम करते जाएँगे, जैसे डिस्टेंस दोनों बॉडीज के बीच में एग्जांपल लें कोई, जैसे आर इक्वल टू 2 मीटर थी डिस्टेंस, तो फोर्स क्या लगेगा, एफ इक्वल टू क्या आ गया, वन अपॉन फोर न्यूटन। तो अगर यही डिस्टेंस मैं 3 मीटर कर दूं, 3 मीटर डिस्टेंस कर दूं, तो फोर्स क्या हो गया, वन अपॉन नाइन। मतलब फोर्स क्या स्क्वायर, स्क्वायर के फॉर्म के अंदर क्या डिक्रीज होता जा रहा है, जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ रही है तो फोर्स क्या है स्क्वायर की फॉर्म के अंदर डिक्रीज होता जा रहा है। तो it is always positive in nature, मतलब इस फो-, फोर्स की जो नेचर होती है वो अट्रैक्टिव नेचर का होता है। यहाँ पे रिफ्लेक्शन फोर्स का कहीं कोई नाम नहीं है, क्योंकि क्या अट्रैक्शन फोर्स है, बस इसके अंदर फर्क इतना है दोनों बॉडीज की जो डायरेक्शन होगी वो एक दूसरे से क्या होगी, अपोजिट होगी। It is directly proportional to the product of their masses of the two bodies. तो ये आपने डिस-, मैंने डिस्कस कर लिया कि दोनों मासेज में क्या होंगे, एफ क्या होंगे, दोनों प्रोडक्ट ऑफ द मासेज। तो इसको क्या लिखेंगे, F proportional M one M two. क्या होगा, दोनों मासेज के प्रोडक्टली जो प्रोडक्ट होगा उसके मास के क्या है, प्रोपोर्-, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। तो ये था Gravitation फोर्स। तो Gravitation फोर्स के बारे में क्या है, दो बॉडीज के बीच में लगने वाला अट्रैक्शन फोर्स है, और उसी अट्रैक्शन फोर्स के कारण अर्थ की सरफेस के ऊपर हम इजीली मोशन कर सकते हैं। और यूनिवर्स के अंदर देखें तो क्या है, जो प्लैनेट्स होते हैं वो फिक्स पाथ के अंदर मोशन कर सकते हैं। इसके बाद में इस Gravitation फोर्स जो न्यूटन ने बताया था, तो इसके क्या मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट ये थे कि फोर्स के जो फोर्स दोनों बॉडीज के बीच में लग रहा है, ये इसकी डिपेंडेंसी कहाँ कहाँ होती है, ये चीज़ डिस्कस करते हैं अपन।
Most important fact, most important fact Newton's law of gravitation. तो स्टार्टिंग के अंदर फॉर्मूले से लिखेंगे F equal to G M one M two upon R square. कि ये तो होगी फोर्स की वैल्यू, ये क्या मैग्नीट्यूड फॉर्म के अंदर है। ये फोर्स की वैल्यू जो लिखी गई है F equal to G M one M two upon R square, ये क्या मैग्नीट्यूड फॉर्म के अंदर फोर्स की वैल्यू है। अगर डायरेक्शन करेंगे तो यहाँ पे क्या दोनों की डायरेक्शन करेंगे तो अलग-अलग दोनों को प्रूव करना पड़ेगा। जैसे अपन यहाँ पे डिस्कस करते हैं कि ये हमारे पास कोई बॉडी है, इस बॉडी का मास क्या है, एम वन मास है, और इस बॉडी का मास क्या है, एम टू मास है। मतलब एक बॉडी का मास एम वन है, दूसरी बॉडी का मास क्या है, एम टू है, और दोनों बॉडीज़ के बीच में जो डिस्टेंस है वो क्या है, वो हमें गिवन है, वो क्या आर दे रखी है। तो दोनों बॉडीज़ के बीच में लगने वाला फोर्स क्या होगा, एफ इक्वल टू क्या हो जाएगा, G M one M two upon R square. तो देखते हैं जी के स्टार्टिंग करेंगे जी के बारे में। जी यहाँ पे होता है Gravitation कांस्टेंट। जी क्या होता है, Gravitation कांस्टेंट। जी होता है Gravitation कांस्टेंट, और इस Gravitation कांस्टेंट की वैल्यू क्या रहती है, फिक्स रहती है। जो जी Gravitation कांस्टेंट है इसकी वैल्यू क्या रहेगी, फिक्स रहेगी, और इसकी वैल्यू होती है six point six seven into ten की पावर माइनस इलेवन न्यूटन गुणा मीटर स्क्वायर अपन के जी स्क्वायर। ये जी की वैल्यू है, जो क्या है, जी की वैल्यू फिक्स रहती है, इसलिए इसको फिक्स रहने, रहने से मतलब ये हुआ कि आपके पास दो ये बॉडी है, इस बॉडी को आप किसी भी दूसरे मीडियम के अंदर लेके जाओगे तो वहाँ पे क्या है, जो फोर्स लग रहा है F equal to G M one M two upon R square, इस फोर्स की वैल्यू सेम रहेगी। चाहे बॉडी, इन बॉडी के बीच में आपने लिक्विड डाल दिया और इन बॉडी के बीच में आपने ग्लास की स्लैब रख दी, जो फोर्स लगेगा उस फोर्स की वैल्यू क्या आएगी, आपको सेम मिलेगी। मतलब फोर्स की वैल्यू में कोई चेंज नहीं आएगा, इसलिए इसको यूनिवर्सल Gravitation कांस्टेंट भी कहते हैं। इसलिए इसको क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल। सबसे बड़ा क्वेश्चन यही बनता है कि, कि जी को यूनि, जी को यूनिवर्सल Gravitation कांस्टेंट क्यों कहते हैं। कहने जी को यूनिवर्सल कांस्टेंट इसलिए कहते हैं क्योंकि दो बॉडीज के बीच में अगर आपने कोई मीडियम रख दिया तो उस मीडियम के ऊपर जी का मान डिपेंड नहीं करेगा। चाहे जी के आप, मैं एग्जांपल मैंने बता दिए, चाहे आप इसके बीच में कोई वाटर की वाटर रख दो, चाहे आप इसके बीच में ग्लास की स्लैब रख दो, कोई भी मीडियम हो तो उसके ऊपर क्या है, जी का मान जी के ऊपर डिपेंड नहीं करेगा।
इसके बाद में देखते हैं नेक्स्ट। तो स्टार्ट फर्स्टली हम देखते हैं जो एफ होता है वो होता है सेंट्रल फोर्स। इस फोर्स को किसी में कैटेगरी में काउंट करते हैं, central force. Central force, central force के बारे में देखते हैं। सेंट्रल फोर्स के बारे में देखते हैं। तो सेंट्रल फोर्स है क्या? दो बॉडी, दोनों बॉडीज के बीच में लगने वाला एफ है, यहाँ पे क्या होता है, सेंट्रल फोर्स। तो सेंट्रल फोर्स है क्या? दोनों बॉडीज के बीच में लगने वाला अट्रैक्शन फोर्स ही है। बट सेंट्रल फोर्स कहने का मतलब ये है कि अगर इस बॉडी से यहाँ से यहाँ तक जो डिस्टेंस होती है वो क्या करते हैं, सेंटर टू सेंटर मेजर करते हैं। जो डिस्टेंस होती है वो कहाँ से मेजर की जाती है, सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस को मेजर की जाती है। दोबारा रिपीट कर रहा हूँ कि दोनों बॉडीज़ के बीच में जो डिस्टेंस लेते हैं, जो सेपरेट डिस्टेंस होती है वो सेंटर टू सेंटर मेजर करेंगे, सेंटर टू सेंटर मेजर करेंगे और जो फोर्स लगेगा वो at the line joining force होगा। कौन सा फोर्स होगा? At the line joining force इसके ऊपर वर्क करेगा। At the line joining it means इस फोर्स की डायरेक्शन, ये फोर्स ऐसा कभी वर्क नहीं करेगा, ना ये फोर्स ऐसा लगेगा, ना ये फोर्स ऐसा लगेगा, ना ये फोर्स। इसकी डायरेक्शन कहाँ होगी? डायरेक्शन यही डायरेक्शन रहेगी इस फोर्स की, जो ब्लू लाइन से दिख रहा है ना आपको, यही इस फोर्स की डायरेक्शन रहेगी। इसी लाइन के ऊपर ये क्या करेगा, फोर्स वर्क करेगा। तो इसलिए इसको सेंट्रल फोर्स लेते हैं। और ये Gravitation फोर्स होता है क्या, कंजर्वेटिव फोर्स होता है। और कंजर्वेटिव फोर्स क्या होता है, हमेशा इनिशियल और फाइनल कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है। जो कंजर्वेटिव फोर्स होता है वो इनिशियल और फाइनल कंडीशन के ऊपर डिपेंड करता है, ना कि किसी पाथ के ऊपर। और आप ये हमने डिस्कस कर लिया, इनके बीच में मीडियम कैसा भी हो ये फोर्स डिपेंड नहीं करता। इसके बाद में सेकंड देखते हैं, at the line joining force, at the line joining force, ये हो गया। थर्ड देखते हैं पॉइंट मास। पॉइंट मास के बारे में एक नया कंसेप्ट है। पॉइंट मास है क्या, इसके बारे में डिस्कस अभी करेंगे। पॉइंट मास होता है कि दो बॉडीज के बीच में जो सेपरेट डिस्टेंस डी है, अगर ये रेडियस के कंपेयर के अंदर बहुत ज़्यादा हो, रेडियस के कंपेयर के अंदर इसकी वैल्यू क्या है, बहुत ज़्यादा हो, तो, तो जो एम वन और एम टू होता है इनको क्या पॉइंट मास कंसीडर करेंगे, तभी हमें क्या है कि इस जो फोर्स दोनों बॉडीज़ के बीच में लग रहा है उसकी वैल्यू फाइंड आउट होगी, मतलब हमें फील होगा कि ये फोर्स रियल के अंदर वर्क कर रहा है। तो ये जो Gravitation फोर्स होता है ये क्या है, बहुत नेचर के अंदर जो एग्जिस्ट फोर्स है उनमें सबसे वीक फोर्स यही है। तो वीक फोर्स कहने का मतलब ये हुआ कि अर्थ और सन के बीच में फोर्स लग रहा है, तो अर्थ और सन के बीच में जो डिस्टेंस है वो बहुत ज़्यादा है। अर्थ और मून के बीच में फोर्स लग रहा है तो डिस्टेंस क्या है, बहुत ज़्यादा है। तो ये क्या है कि डिस्टेंस बहुत ज़्यादा होने के कारण भी फोर्स क्या एग्जिस्ट करता है। तो इसलिए क्या है, दोनों बॉडीज आपस में फिजिकली कॉन्टैक्ट में आती नहीं है, फिर भी क्या करता है, ये फोर्स वर्क करता है। तो इसलिए क्या है, यहाँ पे पॉइंट मास कंसिडर करते हैं। ये जो एम वन और एम टू है ये क्या है, पॉइंट मास है, और इन्हीं पॉइंट मास के कारण ये फोर्स एफ की वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। तो इसके अंदर एक क्वेश्चन ये आता है कि क्लास के अंदर बैठे बच्चों के बीच में Gravitation फोर्स क्यों नहीं लगता? हाँ लगता है, वहाँ पे क्या Gravitation फोर्स वर्क करता है, पर उस फोर्स की वैल्यू बहुत कम आती है कंपेयर टू अदर फोर्सेज। मतलब उस फोर्स की वैल्यू इतनी कम आती है कि दो बच्चे आपस में स्टिक नहीं हो सकते। इसलिए हम ये नहीं कह सकते फोर्स लगेगा नहीं, फोर्स वहाँ पे लग रहा है, परंतु उस फोर्स की वैल्यू बहुत कम है, वो इफेक्टिवनेस नहीं है, इसलिए हमें कोई फील नहीं होता फोर्स लग रहा है कि नहीं लग रहा। यहाँ पे हम वैल्यू फाइंड करेंगे तो एम वन और एम टू की वैल्यू क्या आएगी, एक किसी, किसी बच्चे का फिफ्टी के जी होगा तो किसी का सिक्सटी के जी होगा, और डिस्टेंस आर क्या है बीच में फाइंड आउट कर लेंगे। तो ये, ये इफेक्ट था पॉइंट मास का। इसके बाद में अपन क्या देखते हैं पॉइंट मास के बाद में, पॉइंट मास के बाद में एक नया इसके अंदर ये चीज़ देखी जाती है कि जो डिस्टेंस आर है, डिस्टेंस आर जिसके बारे में जिस पे ये फोर्स क्या करता है मोस्टली डिपेंड रहता है, डिस्टेंस आर। ये डिस्टेंस आर कहाँ से मेजर की जाए, सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है। डिस्टेंस आर को कहाँ से मेजर की जाए, सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि डिस्टेंस आर दोनों बॉडीज के, दोनों बॉडीज के ध्यान से देखना, दोनों बॉडीज के सेंटर से सेंटर के बीच में डिस्टेंस होगी। इस पे बहुत क्वेश्चन आते हैं एग्जाम के अंदर। दोनों बॉडीज के सेंटर से सेंटर के बीच में जो डिस्टेंस होगी वो डिस्टेंस काउंट की जाएगी ना, ये डिस्टेंस कभी काउंट नहीं की जाएगी, ये डिस्टेंस कभी काउंट नहीं की जाएगी। दोबारा रिपीट कर रहा हूं डिस्टेंस आर के बारे में। डिस्टेंस आर है दोनों बॉडीज के सेंटर से centre to centre distance R को काउंट करेंगे, ना कि डिस्टेंस दोनों बॉडीज के कॉन्टैक्ट से की जाएगी। और ये line central force, central force यहीं से आया था कि सेंट्रल फोर्स क्या होता है, दोनों बॉडीज के सेंटर टू सेंटर मिलाने वाली जो लाइन होती है उसी लाइन के ऊपर क्या करेगा, फोर्स वर्क करेगा। तो ये तो था हमारे Gravitation के बारे में फॉर्मूला, Gravitation की डेफिनेशन क्या होती है, Gravitation का फॉर्मूला कहाँ से आया, Gravitation जो कांस्टेंट आता है उसको यूनिवर्सल क्यों कहा जाता है। तो अब हम डिस्कस, डिस्कस करेंगे प्रीवियस ईयर एग्जाम के अंदर आए हुए, NEET एग्जाम के अंदर, JEE एग्जाम के अंदर आए हुए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो इन्हीं टॉपिक से आएंगे। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, सेंट्रल फोर्स से आएंगे, एट द लाइन ज्वाइनिंग से, पॉइंट मास कंसीडर करेंगे, इसके बाद डिस्टेंस आर। और फाइव नंबर अपन देखें कि ये जो Gravitation फोर्स लगता है ये सेंटर ऑफ मास को इफेक्ट नहीं करता। ये चीज़ सदा ध्यान रखना कि जो Gravitation फोर्स लगता है ये सेंटर ऑफ मास को इफेक्ट नहीं करता, कि दोनों बॉडीज के बीच में जो centre to centre distance R है और फोर्स लग रहा है F equal to G M one M two upon R square, तो ये क्या है, दोनों बॉडीज के सेंटर ऑफ मास को इफेक्ट नहीं करता। तो यहाँ तक कंप्लीट हो गया। जी की वैल्यू पता चलेगी कि जी की वैल्यू क्या होती है एसआई सिस्टम के अंदर। जी की वैल्यू एसआई सिस्टम के अंदर क्या लिखेंगे, six point six seven into ten की पावर माइनस इलेवन। वापस रिपीट कर रहा हूँ, newton into metre square upon K G square. ये किसमें आ गई, ऐसा ऐसा सिस्टम के अंदर। अगर इसी वैल्यू को आप सीजीएस सिस्टम में देखोगे तो वैल्यू क्या आएगी, देखते हैं, six point six seven into ten की पावर माइनस एट। तो वहाँ पे क्या होगा, न्यूटन ही होगा, वहाँ पे क्या आ जाएगा, डाइन आ जाएगा, क्यों सीजीएस सिस्टम में क्या होता है, डाइन होता है। डाइन गुणा मीटर किसमें हो जाएगा, सेंटीमीटर में, और किलोग्राम किसमें हो जाएगा, ग्राम में। तो वहाँ पे क्या आ जाएगा, ग्राम की इन्वर्स आ गई। तो ये किसमें आएगी वैल्यू, सीजीएस के अंदर आएगी। तो सीजीएस के अंदर वैल्यू ये रहेगी, एमके सिस्टम में वैल्यू ये रहेगी। तो अब अपन क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन कि आपके पास क्या two sphere of masses and M and small M. M and small M है क्या, मास की वैल्यू है दोनों बॉडीज की। जैसे ये एम वन हो गया, ये आपके पास क्या है, एम टू हो गया। ये आपके पास क्या है, एम वन की वैल्यू दे रखी है, और ये आपके पास क्या होगी, कैपिटल एम की, जो यहाँ आपके पास क्या हो गया, अगर मैं यहाँ पे लिखूँ, ये आपके पास एम वन हो गया, ये आपके पास क्या हो गया, एम टू हो गया। ये चीज़ डिस्कस किया है, और ये दोनों बीच में डिस्टेंस क्या होती है, आर होती है। तो हमारे पास एम वन की वैल्यू क्या है, एम वन की वैल्यू है स्मॉल एम, और एम टू की वैल्यू क्या है, कैपिटल एम, और are situated in air and the gravitational force between them is F. और ये क्या है, आर डिस्टेंस के ऊपर रखे गए हैं, डिस्टेंस क्या है, आर है, और ये क्या मीडियम की बात आ गई यहाँ पे। तो मैं सबसे पहले एफ वन लिखता हूँ, और एफ वन के आगे क्या लिखा है मैंने, मीडियम। तो मीडियम के अंदर वैल्यू यहाँ पे दे रखी है एफ, क्या वैल्यू है, एफ, ये वैल्यू लिख दी। इसके बाद में क्या है, अब यही मास एम वन और एम टू मास होंगे। The space around the masses is now filled with a liquid of a specific gravity. अब इन्हीं मास के बीच के अंदर कोई मीडियम डाल दिया, इन्हीं मासेस के बीच में क्या डाल दिया, कोई मीडियम फिल कर दिया, और उसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी कितनी है, तीन है। स्पेसिफिक ग्रेविटी को मैं जैसे एस जी से डिनोट कर देता हूँ, स्पेसिफिक ग्रेविटी को एस जी से डिनोट कर दिया, उस वैल्यू क्या है, तीन आ गई। The gravitational force will now, अब Gravitation फोर्स कितना लगेगा, तो आपके पास क्वेश्चन ये हो गया, एफ न्यू की वैल्यू आपके पास क्या आएगी, वीडियो को पॉज कीजिए, क्वेश्चन को डिस्कस कीजिए और आंसर मैच कीजिए। क्या आएगी वैल्यू? तो हमारे पास क्या है, दो मासेस थे, एम वन मासेस की वैल्यू दे रखी थी, उनके बीच में एफ फोर्स लग रहा था और इसने पूछा क्या है, अगर इन्हीं मासेस के बीच में क्या कोई मीडियम स्पेसिफिक ग्रेविटी डाल दें, तो हमने डिस-, हमने यही चीज़ डिस्कस की थी कि जो जी का मान है वो किसी मीडियम के ऊपर डिपेंड नहीं करता। जो जी का मान है, दोबारा रिपीट करता हूं मैं, F equal to, F equal to होता क्या है, एफ इक्वल टू हमने क्या लिखा था, एफ इक्वल टू क्या लिखा है, G M one upon M two upon क्या हो गया, आर स्क्वायर हो गया। तो अब आप बताइए कि नए फोर्स की वैल्यू क्या रहेगी, एफ आएगी कि थ्री एफ हो जाएगा, एफ बाई थ्री होगा, या एफ ही रहेगा, या एफ बाई नाइन होगा। तो आपके हिसाब से थ्री एफ होना चाहिए, एफ बाई थ्री, ये इनमें से होने चाहिए। ऐसा नहीं होता। क्यों नहीं होता ऐसा? क्योंकि दोबारा मैं रिपीट करता हूँ, जो जी होता है ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, वो सेम मीडियम, सेम मीडियम हो चाहे अदर मीडियम हो चाहे कौन सा भी मीडियम हो, उस जी की वैल्यू फर्क नहीं पड़ेगी। अगर आपने, अगर मैं ये बोलता इनको एयर से लाकर एयर में फिक्स कर दिया, जैसे जी की वैल्यू यहाँ पे तीन दे रखी तरह आपको नौ दे दिए, तो जो एफ लगेगा दोनों के बीच में, एफ लगेगा G M one M two upon R square, इसकी वैल्यू आपको क्या मिलेगी, सेम ही मिलेगी, इसमें कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। तो हमारा आंसर क्या हो गया, आंसर हमारा कौन सा हो गया, बी। हमारा करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, बी। मतलब दोबारा रिपीट, एफ इक्वल टू क्या होता है, G M one M two upon R square. तो जी क्या होता है, सभी मीडियम में समान रहता है। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट क्लियर हो गया ना।